Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो मुझे लगता है कि मुहूर्त ट्रेडिंग के समय एक काफी अच्छा मौका दे रहे हैं आपको अपने portfolio में ऐड करने का। साथ ही साथ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं अपनी पर्सनल फेवरेट बुक जो मुझे लगता है आपको stock market में सेल्फ रिलायंट बनने के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रह सकती है। So before starting the video, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video. Recently हमने अपने चैनल पे वीडियो रखी थी in relation to top two stocks to buy, जहां पे हमने सीडीएसएल का स्टॉक डिस्कस किया था, Suzlon Energy the best penny stock to buy as well as the best growth stock solar industry के बारे में। और मैं आपको बता दूं इन तीनों ही स्टॉक्स में जो हमारे पर्सनल टारगेट्स थे वो अचीव हो चुके हैं। पहले मैं आपको बता देता हूं सोलर इंडस्ट्रीज के बारे में। आप देख सकते हैं यह है पर्टिकुलर स्टॉक का चार्ट और अभी भी मुझे लगता है कि यहाँ पे एक काफी अच्छा पोटेंशियल बचा है। However the stock has given a very strong run up, a vertical run up. तो अब मैं चाहता हूं कि ये पर्टिकुलर स्टॉक थोड़ा करेक्ट हो जाए और इसमें एक दोबारा से अपॉर्चुनिटी बने इस स्टॉक को खरीदने की। आप देख सकते हैं हमने ये पर्टिकुलर स्टॉक जब डिस्कस किया था वो चल रहा था अराउंड 4500 रुपीस के, जहां पे हमने ब्रेकआउट देखा। उसके बाद इस पर्टिकुलर स्टॉक का रीटेस्ट हुआ, फिर से इसने एक ब्रेकआउट दिया 5000 रुपीस के ऊपर, देन अगेन यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेट हुआ और 5475 के ऊपर फिर से इसने एक ब्रेकआउट दिया, जहां पे इसके टारगेट्स निकल के आए थे 6000 रुपीस के। अब मैं चाहता हूं कि ये जो पर्सनली ये पर्टिकुलर स्टॉक है कुछ दिन साइडवेज हो जाए। यहाँ पे अगर इनसाइड कैंडल हमें फॉर्म होते हुए दिखती है और यहाँ पे अगर एक पर्टिकुलर जोन बनता है तो या अगर वो जोन आगे चलकर ब्रेक होता है ऑन अप साइड और डाउन साइड, यहाँ पे आपको एक अच्छा ट्रेड देखने के लिए मिल सकता है। साथ ही साथ मैं आपके साथ सेकंड स्टॉक बता दूं जो हमने Suzlon Energy का डिस्कस किया था, वहां पे भी हमारा सिमिलर पैटर्न हमें आपको देखने के लिए मिला था। आप देख सकते हैं सुजलॉन के स्टॉक ने यहाँ पे एक राउंडिंग बॉटम बनाया था, ब्रेकआउट दिया, अगेन जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था वहां पे इसने अपना सपोर्ट बनाया, फिर से ऊपर गया। जैसे ही इस पर्टिकुलर स्टॉक ने इस लेवल 29.75 के लेवल को तोड़ा, अगेन एक काफी अच्छा रनअप आपको देखने के लिए मिला। ये जो रनअप है, ये जो पर्टिकुलर वॉल्यूम सर्च आपको देखने के लिए मिल रहा है इन पर्टिकुलर स्टॉक में, ये आपको अंदाजा दे देंगे कि वेदर दिस पर्टिकुलर स्टॉक में जो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है whether it is going to be temporary और नॉट। इसीलिए मैं काफी ज्यादा एम्फेसाइज करता हूं कि आपको हमेशा एक रेफरेंस पॉइंट लेके चलना चाहिए, अपने रूल्स बनाने चाहिए कि how you can find a good stock among all the stocks. और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो वॉल्यूम है एज वेल एज जो मूविंग एवरेजेस है वो यहाँ पे आपकी काफी अच्छी तरीके से मदद कर सकते हैं। सिमिलरली जो सीडीएसएल का स्टॉक था वहां पे भी आपको सेम एक्शन देखने के लिए मिला। हमने बताया कि यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है, यहाँ पे इस पर्टिकुलर रेंज से बाहर यानी कि 1426 की रेंज के बाहर जैसे ही स्टॉक जाएगा तो ये जितना बड़ा बॉक्स कंसोलिडेशन बॉक्स यहाँ पे बना था उतने बड़े आपको टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। सिमिलर चीज आपको यहाँ पे देखने के लिए मिली और इन टाइम्स पे आपको अपना प्रॉफिट टाइम टू टाइम फेज्ड मैनर में हमेशा बुक करना चाहिए। चलिए अब बात करता हूं उस बुक की जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करना चाहता हूं। उसका नाम है how to make money in stocks. ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है, ये जो पर्टिकुलर बुक है, ये विलियम जे ओनील ने लिखी है। और मैं आपको बता दूं इस पर्टिकुलर बुक की जो खास बात है, ये पर्टिकुलर बुक आपको बताती है व्हेन टू बाय स्टॉक्स, जो स्टॉक्स है उनमें चार्ट पैटर्न्स के फॉर्मेशन कैसे हो सकते हैं, जो आपके रिजल्ट्स है क्वार्टरली रिजल्ट, आपको उन्हें कैसे पढ़ना चाहिए, and why it is important to sell your stocks और cut your losses in the stock market. ये चीजें आपको कोई नहीं बताएगा, आपको सभी ये बोलते रहेंगे कि you should hold stock for long term, but आपको ये रियलाइज करना चाहिए कि जो लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव होता है वो आपको उतने बेटर रिटर्न्स नहीं दे सकता जितना अगर आपको पास खुद की नॉलेज हो और आप time to time profits book करें या टाइम टू टाइम मैनर पे सपोर्ट पे आने पे स्टॉक्स को बाय करे। तो ये जो पर्टिकुलर बुक है वो आपको सारा का सारा जिस्ट दे देती है और मेरे हिसाब से एक बार अगर आप stock market में इंटरेस्टेड है तो डेफिनेटली इस बुक को ट्राई करने की आपको जरूरत पड़नी चाहिए। अगेन मैं इसमें साथ ही साथ आपको एग्जाम्पल्स के साथ बताया गया है और इसमें रफली मोर देन 100 चार्ट्स आपको दिखाए गए हैं जहां पे वेरियस पैटर्न्स, वॉल्यूम्स के बारे में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा और it's a must read book मेरी तरफ से, राइट। चलिए अब बात करते हैं उन स्टॉक्स की जो मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। मैंने यहाँ पे स्टॉक्स को तीन कैटेगरी में बांट रखा है। One, one is going to be a small cap stock और, uh, you can say stock which is less than 100 rupees. Then the second stock will be a mid cap stock and the third stock going to be a large cap stock. तो जो पहला स्टॉक मेरी अभी रडार पे है इस वक्त वो है I S M T limited company. आप देख सकते हैं ये एक नॉन एनर्जी मिनरल कंपनी है, स्टील ट्यूब्स का काम करती है और यहाँ पे ये पर्टिकुलर स्टॉक काफी टाइम से आप देखें तो एक रेंज में फंसा हुआ है। सिक्स मार्च 2023 इसने अपना हाई बनाया था 89 रुपीस का रफली, उसके बाद इसने अपना लो बना रखा है 65.45 रुपीस का। ये जो लेवल है, ये जो जोन है, इस पर्टिकुलर जोन के बीच में ही इस पीरियड पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया और अब रिसेंटली इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक बार फिर से फिर से हलचल होना स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे आपको वॉल्यूम सर्ज भी काफी अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। जो कंपनी के फाइनेंशियल्स है वो भी मेरे को पर्सनली काफी अट्रैक्टिव लगे और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो किर्लोस्कर इंडस्ट्री ग्रुप है वो यहाँ पे प्रमोटर्स है और वो यहाँ पे रिसेंटली बाइंग करते हुए भी दिखाई दिए हैं। अगर इसी पर्टिकुलर स्टॉक को मैं कन्वर्ट कर देता हूं मंथली बेसिस के चार्ट पे, right, okay, let me just refresh this page, ISMT limited, correct. Now अगर मैं आपको इसको मंथली चार्ट के बेसिस पे दिखाता हूं, The chart view आप देख सकते हैं ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है सिंस 2018 एक काफी अच्छे अप ट्रेंड पे रहा है और अभी भी यहाँ पे एक पर्टिकुलर ब्रेकआउट के लिए तैयारी करता हुआ दिखाई दिया है पर्सनली मुझे, राइट। बात करूँ एसएमटी के स्टॉक की तो आप देख सकते हैं जो करंट मार्केट प्राइस है 85.4 रुपीस का है। एक काफी अच्छा ब्रेकआउट देखा जा सकता है इस पर्टिकुलर स्टॉक में अगर ये स्टॉक 20 रुपीस के ऊपर निकलता है और पर्सनली मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में इन्वेस्ट कर चुका हूँ। आप देखिए कंपनी का जो पी है वो 18.4 का निकल के आता है, return on capital employed 10.8, return on equity 6.3 which is average, और साथ ही साथ डेप्ट टू इक्विटी मार्जिनल सा डेट है इस पर्टिकुलर कंपनी पे, which is again a good sign. साथ ही साथ आप देखिए जो कंपनी की सेल्स है वो सितंबर 2020 में 302 करोड़ रुपीस के थे, जो बढ़कर आज तक के हाईएस्ट 749 करोड़ रुपीस हो चुके हैं इन सितंबर 2023। The best part about the company is their operating profit and operating profit margins. आप देखिए जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो 122 करोड़ रुपीस का हो चुका है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 16% आज तक के हाईएस्ट निकल के आए हैं, जिसके वजह से ये पर्टिकुलर कंपनी एक एक्सेप्शनल प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनती जा रही है। आप देखिए ये जो पर्टिकुलर कंपनी है 20 करोड़ का प्रॉफिट कर रही थी जून 2020 के क्वार्टर में और ये अब बढ़कर 51 करोड़ रुपीस का हो चुका है। हाउएवर एक टाइम यहाँ पे इन्होंने 2546 का प्रॉफिट नेट प्रॉफिट किया था, which was due to the, uh, profit before tax and the other income. आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। आप इसे इग्नोर भी कर दें तो कंपनी एक काफी अच्छी ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में मुझे दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से ये पर्टिकुलर स्टॉक मैं अपनी रडार पे रखता हूँ और इसमें मैं धीरे-धीरे पोजीशंस बना रहा हूँ। साथ ही साथ आप देखिए फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने यहाँ पे एक अच्छी बाइंग की है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। प्रमोटर्स का जो स्टेक है वो 74.95% फिक्स है और साथ ही साथ पब्लिक के पास बाकी जो स्टॉक है 24.6% का स्टेक आपको देखने के लिए मिलेगा। जो सेकंड स्टॉक है मैं इस वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूं वो है LTTS का। अगेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कंपनी है। आप देखिए काफी हद तक करेक्ट हो चुकी है अपने टॉप स्तरों से। 4855 का हाई था, वहां से करेक्ट होकर ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको अभी के टाइम पे मिल रहा है 4275, which is रफली 12 to 14% down from the top level. यहाँ पे एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिल सकती है अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक 4310 रुपीस के ऊपर सस्टेन करता है। और डाउन साइड अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक ब्रेक कर देता है 4100 रुपीस का, तो शॉर्ट टर्म में इस पर्टिकुलर स्टॉक में नेगेटिविटी आपको देखने के लिए मिल सकती है। और ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है यहाँ पे आप डेफिनेटली एसआईपी करने के बारे में भी सोच सकते हैं। ये जितने भी स्टॉक्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है और अगर आप इन पर्टिकुलर स्टॉक में बाय करना चाहते हैं तो प्लीज मेक श्योर कीजिए कि आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करने के बाद ही किसी सॉर्ट का इन्वेस्टमेंट कीजिए। हाउएवर LTTS का जो स्टॉक है ये पर्सनली मेरे portfolio का पार्ट है। This particular stock as well as LTI का जो स्टॉक है दोनों ही मुझे काफी अच्छे लगते हैं, राइट। अब मैं LTTS का आपको एक बार फंडामेंटल्स दिखा देता हूँ। ये जो LTTS का स्टॉक है, current market price 4275, market cap is 45,180 crore rupees. Stock का पी 35.6 निकल के आता है, return on equity 32.6, return on equity 25, return on capital employed is 32.6, which is again good. Company पे अगेन डेट बिल्कुल भी नहीं है, तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी है ये लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव में मुझे लगता है कि काफी अच्छा कर सकती है। जिस बिजनेस में ये पर्टिकुलर कंपनी काम कर रही है that is definitely going to sustain in future as well. Company के जो सेल्स है वो सितंबर 2020 में 1314 करोड़ रुपीस के हो रहे थे, जो बढ़कर अब तक 2386 करोड़ रुपीस के हो गए हैं। ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है, इस पर्टिकुलर स्टॉक ने डाउनफॉल इसलिए देखा क्योंकि यहाँ पे ज्यादा ग्रोथ आपको देखने के लिए नहीं मिली है पिछले एक दो सालों में। कंपनी की जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो 20 तक 20% पे मेंटेन है और साथ ही साथ जो कंपनी का प्रॉफिट देखे तो यहाँ पे इन्होंने 316 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट किया है, which is more than previous quarter as well as on the year on year basis, but again marginal सा इंक्रीज है तो मार्केट ने इसे डेफिनेटली पनिश किया है। This is suppose to be the growth stock और यहाँ पे आपको एक अच्छी ग्रोथ की ट्रेजेक्टरी डेफिनेटली देखने के लिए मिलनी चाहिए, तभी मार्केट इस पर्टिकुलर स्टॉक के प्राइस को रिवॉर्ड करता है। आप देख सकते हैं जो कंपनी के प्रमोटर्स है वहाँ से यहाँ पे 73.77% का स्टेक होल्ड करते हैं, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है 5.89 का स्टेक होल्ड करते हैं, डीआईएस के पास 10.77 का स्टेक है, एज वेल एज पब्लिक यहाँ पे 9.55% का स्टेक होल्ड करती है। अगर आप देखें तो प्रीवियस क्वार्टर्स से यहाँ पे डीआईएस एंड एफआईएस ने थोड़ी बहुत बढ़ोतरी की है अपने स्टेक को लेकर, तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली नजर रखनी चाहिए। जो थर्ड स्टॉक है जो लार्ज कैप में, में, मैंने अपने portfolio का पार्ट बना रखा है वो HDFC Bank का। I know this particular stock has been very bad in terms of returns in last couple of years, but अभी भी मुझे लगता है कि यहाँ पे काफी ज्यादा वैल्यू बची है और जिस स्तरों पे, जिस लेवल्स पे ये पर्टिकुलर स्टॉक मिल रहा है, डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक एसआईपी, रेगुलर एसआईपी की जा सकती है। कभी भी ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर आपको 100 पॉइंट्स नीचे मिलता है तो वहां पे एवरेज किया जा सकता है। इंडिया की one of the largest company, one of the largest bank HDFC Bank को आपका portfolio का पार्ट आप बनाने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अभी भी जिस तरह की वैल्यू बची है in terms of stock price वो काफी कमेंडेबल है, राइट। बात करें HDFC Bank के HDFC Bank के फंडामेंटल्स की, तो ये है HDFC Bank के फंडामेंटल्स। आप देख सकते हैं जो कंपनी का प्राइस है वो चल रहा है 1492 का, मार्केट कैप है 11,30,823 करोड़ रुपीस, स्टॉक का P 16.7, return on capital employed 6.24, equity 17.1। यहाँ पे बात करूं मैं कंपनी के पीयर्स की, तो आप कंपनी के पीयर्स में देखें तो अभी के टाइम पे आईसीआईसीआई बैंक और HDFC Bank रफली ऑलमोस्ट सिमिलर पीई पे मिलते हुए दिखाई दिए है। हाउएवर HDFC Bank का जो डिविडेंड यील्ड है वो भी आपको यहाँ पे ज्यादा दिखेगा। सिमिलरली अगर बात करें कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस की in the terms of quarter basis, company की जो रेवेन्यू है वो आज तक के हाईएस्ट एवर है 75,039 करोड़ रुपीस। कंपनी का जो एक्सपेंस है वो आपको यहाँ पे बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। हाउएवर जो कंपनी के फाइनेंसिंग मार्जिन है वो यहाँ पे जिसके वजह से मेजर आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आती हुई दिखी दी, दिखाई दी है, वो है माइनस फिफ्टीन परसेंट के। करेक्ट। कंपनी की बात करें नेट प्रॉफिट की, तो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 17,312 करोड़ रुपीस का निकल के आया है, which is again humongous. The company is performing stellar and giving stellar numbers. तो मुझे लगता है कि यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्टॉक को इसका डेफिनेटली रिवॉर्ड मिलना चाहिए इन कमिंग फ्यूचर। और जैसे जैसे यहाँ पे number of share holding pattern या फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बाइंग आते हुए आपको दिखाई देगी, यहाँ पे एक मैसिव जंप आपको देखने के लिए मिल सकता है in the HDFC Bank. Correct. चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। जो नेक्स्ट स्टॉक है, अब मैं large cap, mid cap and small cap के ऑर्डर में बताऊँगा। तो जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है मेरा Aarti Industries का। केमिकल कंपनी है, आप देख सकते हैं करंट मार्केट प्राइस 511 रुपीस का है। रिसेंटली अपना लो बनाया था इसने 440 रुपीस के आसपास का, और काफी बीटन डाउन स्टॉक है, काफी ऊपर के लेवल से नीचे गिरा हुआ स्टॉक आपको देखने के लिए मिलता है। बट मुझे लगता है कि अब टाइम आ चुका है, अगर चाइना में रिकवरी आती है, आप देख सकते हैं कितना करेक्ट हो चुका है ये पर्टिकुलर स्टॉक, रफली 44% करेक्ट हो चुका है ये पर्टिकुलर स्टॉक। और अगर अब चाइना में रिकवरी आती है या केमिकल स्पेस पे रिकवरी आनी है, तो आपको ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है Aarti Industries का, यहाँ पे भी एक रिवाइवल आता हुआ दिखाई दे सकता है। करंट स्तरों पे मुझे ये पर्सनली अच्छा लगता है, मेरे portfolio का पार्ट है। और आप देखिए मैसिव वॉल्यूम सर्ज देखने के लिए मिला है हमें पिछले कुछ दिनों में इस पर्टिकुलर स्टॉक में, विच स्पीक इटसेल्फ कि यहाँ पे लोअर लेवल्स पे बाइंग को बाइंग की जा रही है बाय बिग इंस्टीट्यूशंस, राइट। बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो मैं कंपनी के फंडामेंटल्स भी आपको दिखा देता हूँ। The name is Aarti Industries. Company का मार्केट कैप 18,529 करोड़ रुपीस का है। स्टॉक का P 41.5, return on capital employed 10.4%, return on equity 11.6%, debt निकल के आता है 3,207 करोड़ का, which is again manageable, manageable for the company. One of the oldest company in the chemical sector. और पर्सनली अगर आप इसे कंपेयर करें from the companies like Pidilite Industries, from the company like SRF, from the companies like Gujarat Fluorochemical and Deepak Nitrite, they provide somewhat of a similar value in terms of their price to earning ratio. बात करें कंपनी के सेल्स की, तो कंपनी के जो सेल्स है वो डिक्लाइन थे, जिसकी वजह से कंपनी के प्रॉफिट, कंपनी के जो शेयर प्राइस है वो आपको गिरता हुआ दिखाई दिया। नाउ अगर आप देखिए तो कंपनी के जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो यहाँ पे स्टेबल टू इंक्रीज देखने के लिए मिल रहे हैं पिछले तीन क्वार्टर में, तो यहाँ पे एक टर्न अराउंड देखा जा सकता है। और साथ ही साथ आप देखिए कंपनी के जो नेट प्रॉफिट्स थे वो डिक्लाइन होते हुए आपको दिखाई दिए थे, और अब इस क्वार्टर ये आपको इंक्रीज करते हुए दिखाई दिए हैं on quarter on quarter basis, which is again a very positive sign. साथ ही साथ बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देख सकते हैं कंपनी के जो प्रमोटर्स है वो अपना स्टेक मेंटेन करके रखा है। यहाँ पे डीआईएस ने अपना स्टेक को कट किया है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस ने यहाँ पे स्टेक को बढ़ाया है और पब्लिक के पास 29.72% का स्टेक एज ऑफ नाउ देखने के लिए मिलता है। मुझे लगता है इस क्वार्टर में यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस में भी बढ़ोतरी दिखेगी हमें इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, and I am also bullish on in this particular stock as well. जो नेक्स्ट स्टॉक मैं इस वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूँ वो है Indiabulls Housing Finance का। आप देख सकते हैं ये पर्टिकुलर स्टॉक हम हंड्रेड रुपीस के लेवल से चेकआउट करते आ रहे हैं। हमने इस पर्टिकुलर स्टॉक में बाइंग भी की है और at current level of 167 rupees मुझे ये पर्टिकुलर स्टॉक भी काफी अच्छा लग रहा है। आप देखिए जो प्रीवियस इसका जो रेजिस्टेंस था 158, 100, 160 रुपीस का, उस लेवल को ये ऊपर जाके रीटेस्ट करने आया है और फिर से यहाँ पे एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न आपको बनते हुए दिखाई दे सकता है या higher high higher low pattern आपको दिखाई देते हुए जा सकता है। अगेन इस पर्टिकुलर स्टॉक में थोड़ा रिस्क है और आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में रिस्क को मैनेज करना आना चाहिए और 150 या 148 के बिलो अगर डे क्लोजिंग आती है तो यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर चार्ट है वो डिस्टॉर्ट हो जाएगा और यहाँ पे ये पर्टिकुलर चार्ट के जो सेंटिमेंट्स है वो नेगेटिव होते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। राइट। जो नेक्स्ट स्टॉक है जो मैं इस वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूँ वो है सतलुज जल विकास निगम लिमिटेड। काफी चला हुआ स्टॉक है, हम भी इसे काफी नीचे के लेवल से बाय करते हुए आए हैं, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे एक सिमिलर स्टोरी आपको देखने के लिए मिल सकती है। अभी जो कंपनी का ऑफर फॉर सेल आया था अराउंड द लेवल ऑफ 69 रुपीज, वहां पे इस पर्टिकुलर स्टॉक को आपको गिरते हुए दिखाई दिया था फ्रॉम द टॉप लेवल और उसके बाद इसने लो बनाया था रफली अराउंड 63 रुपीस का। वापस काफी अच्छी रिकवरी देखने के लिए मिली है, वॉल्यूम्स में यहाँ पे इजाफा देखने के लिए मिला है और अब मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक भी रेडी हो चुका है ब्रेकआउट देने के लिए। अगेन ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर निकलता है 83, जिसका 52 वीक हाई है 83.65, यहाँ पे 100 रुपए तक की तेजी आपको बनते हुए दिखाई दे सकती है इस पर्टिकुलर स्टॉक में easily, which will give you 15 to 20% returns in coming days. Again ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर 61 के नीचे निकलता है तो ये चार्ट भी डिस्टॉर्ट हो जाएगा और यहाँ पे ये पर्टिकुलर चार्ट भी नेगेटिव बनता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। There are lot of stocks जिनके बारे में मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, even stocks like RailTel, it is on my radar, जो मुझे लग रहा है रेलटेल का स्टॉक भी काफी अच्छा कर सकता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। Uh, let me refresh the page. Can I refresh the page? Yes, I can. Right, मैं आपके साथ काफी ज्यादा स्टॉक्स डिस्कस करना चाहता था बट, uh, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। ये मंथली चार्ट है रेलटेल का, काफी अच्छा ब्रेकआउट दिया है इस पर्टिकुलर स्टॉक ने भी। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो पर्टिकुलर स्टॉक था वहां पे काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिली थी जब इसने ये लेवल यानी कि 189 का लेवल ब्रेक किया था। यहाँ पे आप कंसीडर कर दीजिए 150 के लेवल को भी और बॉटम साइड पे 87 रुपीस का यहाँ पे स्टॉप लॉस लगना चाहिए।
अगेन अगर मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को डेली चार्ट पे कन्वर्ट कर देता हूँ तो आपको देखने के लिए मिलेगा ये पर्टिकुलर स्टॉक साइडवेज हो चुका है। Correct correct me if I am wrong, मैं आपके सामने ही चार्ट पे लाइंस ड्रॉ कर रहा हूँ। काफी ज्यादा साइडवेज हो चुका है ये पर्टिकुलर स्टॉक और अब मुझे ये पर्टिकुलर स्टॉक में वैल्यू देखने के लिए मिल रही है। ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है 206 टू 251, यानी कि रफली अराउंड 50 पॉइंट्स के गैप में, यानी कि जोन में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यही जो 50 पॉइंट्स है, यही जो 50 पॉइंट्स है वो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पे इसके टारगेट्स हो सकते हैं। ये जो 50 पॉइंट्स का ये जो इसने बना रखा है गैप, कंट्रोल सी और कंट्रोल वी, आपको मैं बता दूं मुझे लगता है ये पर्टिकुलर स्टॉक इतने बड़े टारगेट्स यानी कि दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये तक के टारगेट्स आपको देता हुआ जाएगा इन नियर फ्यूचर। आप देख लीजिए, एनालाइज कीजिए इस कंपनी का ब्रेकआउट होने का वेट कीजिए, 260 के ऊपर एक अच्छी बाइंग यहाँ पे देखने के लिए मिल सकती है। सिमिलरली यहाँ पे मुझे Yes Bank का स्टॉक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। Yes Bank भी अपने जोन से बाहर आने की ट्राई कर रहा है। ये है Yes Bank का स्टॉक। ये जो प्रीवियस जोन है इस पर्टिकुलर स्टॉक के, इसने इसे ब्रेक किया था यानी कि फिफ्टीन रुपीज़ से सेवनटीन रुपीज़, तो इसके जो इनिशियल टारगेट थे नाइनटीन रुपीज़ के वो आ चुके हैं। हाउएवर अब ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर 19.15 के ऊपर निकलता है, इस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर निकलता है, तो यहाँ पे आपको फिर से 17 और 19 यानी कि दो रुपए का जो गैप है वो यहाँ पे फिल होता हुआ दिखाई दे सकता है और इतने बड़े टारगेट्स आपको ऊपर की साइड यानी कि 20.80 तक अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये थे जो कुछ स्टॉक्स मेरी रडार पे है और पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, टर्न अराउंड का कंटेंडर लगते हैं। यहाँ पे मैंने आपके साथ लार्ज कैप स्टॉक्स भी डिस्कस किए, शॉर्ट मिड कैप स्टॉक्स भी डिस्कस किए, स्मॉल कैप स्टॉक्स भी डिस्कस किए। और मेरा ये मानना है कि आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से तो डेफिनेटली डिस्कस करना चाहिए, बट आपको सेल्फ रिलायंट भी भरना, बनना पड़ेगा if you want to sustain in stock market. और stock market में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है अंडरस्टैंडिंग दी चार्ट्स, जिसके लिए मैंने आपके साथ बुक शेयर की है। पर्सनली मेरा कोई टाई अप नहीं है, मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, जस्ट बिकॉज कि मुझे वो बुक काफ़ी अच्छी लगी और मुझे काफ़ी नॉलेजेबल लगी, इसलिए मैं आपके साथ वो बुक शेयर कर रहा हूँ। That's it for today. I hope I was able to give you good overview of these particular stocks. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please make sure to share it with your friends and family. That's it. Happy investing.